वैश्न वजन तो तेने रे कही जे पीड़ पराई जाने रे वैश्न वजन तो तेने रे कही जे पीड़ पराई जाने रे एकवार राजेंदर बाबु बीमार पढ़े बापु ने ए वातनी खबर पढ़ता तेवो श्री राजेंदर बाबु ने मढवा गया बापु ये तिमने थोड़ा दिवस पूरे पूरो आराम लेवानू सुच्वियो पची बाबु राजेंदर बाबु ना धर्म पतनी ने हस्ता हस्ता खेवा लागया केम तमे राजेंदर बाबु नी बरोबर सेवाग न थी करता लागता नहीं तो आम वारेगड़िये मानदा केम पड़े राजेंदर बाबु ना पतनी बोलिया बापु हूं तो येमने किटली वार आराम करवानू कहूं छूं पण अमारू ये क्या माने छे आखो दिवस खुप काम करे छे जराए आराम लेता ना थी पछी मानदार न पड़े तो शूं थाए बापु हस्ता हस्ता विनोत करता कहे येमा वांक तमारोज खेवाई तमारे हुकम करवो जो ये के हवे आराम लेवो पर्ष राजेंदर बाबु पती तरीके तमारी उपर हुकम क्यारेक बजावता उसे ने तो तमने पण एमने उपर हुकम बजावानों अधिकार छे ए अधिकार न उप्योग करो हाँ साम्बली ने राजेंदर बाबु तेमना पत्नी अने त्यां हाजर सव खड़कडाट हसी पड़े बापु साथे नाना मोटा सव विनोत करी शक्ता हता बापु पन एटला अज उमलकाथी विनोत ने आवकारता अने गणिवार पोतानी सामे बतावेला विनोत पाचलना मर्मने पकड़ी लई पोतानी उपरज हसता बापु निया खुबी हती आवाक एटला अक प्रसंगो चोईये सेवाग्राम आश्रम मा कोड़ा खूब थता हता एले रोज सवार सांज कोड़ा नोशाक थाए एथी गणा आश्रम वासियो कोड़ू खाई-खाईने कंटाड़ी चता परन्तु बापु ने कहे कौँ एक दिवस एक बाळकी बापु पासे जईने ठावकों मो राखी ने बोली बापु बापु इमारी एक वात सांबर्शो बापु कहे जरूर जरूर बेटा एले बाळकी मनमा हस्ती हस्ती बोली बापु आ सेवा ग्राम नुँ नाम बदली ने कोडा ग्राम राखो तो सारू बापु ए साम्बली ने खड़कडाट हसी पड़े अने बापु बोल्या अरे तु तो जबरी वकिल निकली बापु गोड में जी परिशत वेड़ा इंगलेंड गया हाता यूरोप ना लोकों कोड पाटलून वगेरे पहरे छे चो कोई पूर्ता कपड़ा नव पहरी निकले तो लोकों तेने असब्य गणीर खाड़े छे परन्तु बापु ए तो एंगलेंड मापन कच्छ धारन करे हो त्यानी सकत ठंडी माँ बाव बावतो तेवो शरीरे चादर के शाल विटार था आवो पोशाक तो ए देश माँ असब्य गणाए एटले इस त्याना जानीता मुझसदी चर्चिले बापु ने अर्ध नग्न फकीर तरीके वर्ण जया बापु नो आवो पोशाक जोई ने बालको पन गम्मत करता बोली उटता अरे गांधी चाचा तमरू पाटलून क्या चे ए सांब्ली ने बापु खड़़ाट हसी लेता सरदार वल्लब भाई पन बापु साथे छूट थी विनोत करता बापु खावानी बदीवस्तू मां सोडा नाखता हाता एले सरदार ने एक मुट्टो मजाक नो विशय थेई पड़ेओ कईक अर्चन आवे औने बापु मुझोनमा पड़ी जाए एले सरदार हस्ता अस्ता कहे सोडा नाखो नी सोडा अने बापु सांबली ने खुब बचवसी पड़े बापु पर कागलो आवता एमा घणिवार विचित्र सवालो पूछा था एक दिवस एक जणे बापुने सवाल पूछे वातो आपनों त्रोण मननों शरीर लईने आपने धर्ती उपर चालिये अने अनेक केडियों चकदाई जाई एह हिंसा शीरित्याट का भी शकाए बापु ए गंमत मां सरदार ने कईू बोलो लब भाई आनोशो जवाब लखिये सरदार असनास ना कहे एने लखो नी कि बग माताऊ पर रही ने चाल बापु सव नी साथे मुक्त मने हसी पड़या कलकतामा कोंग्रेस नू अधिवेशन भराई उवतू ते वक्ते त्याना खादी प्रदर्शन नू उदगाटन बापु एक करियू उदगाटन पचि येवू जाहर करवाम आवियू क्या त्यारे जे लोको खादी खरीद शे एनू बिल गांधी पोताना हस्ताक शर्मा बनावी आपशे हा साम्बली ने गणा लोको उच्छा भेर खादी खरीदवा धसी आव्या लोको नो आम एका एक धसारो थावा थी अवेवस्ता उबी थाईगे आज होईने बापु है कई हूँ तमारे जे टला रूपया ने खादी खरीदवी होए ये टला रूपया मने आपी दो हूँ बिल बनावी आपू और पछी तमे लोको निरा आत्यावी ने खादी लई जजो बापू नी आ योजना बदाने गमी गई अने जोट जोता मा अड़ी हजार रूपया बेगा थाई गया प्रोफेसर कृपलानी जी बापू नी पास से जुबाहा था ये मने हसना हसना गम्मत मा खयू जोईू आपू लेवू काई नहीं ने वाणियाए घड़ी कवार मा अड़ी हजार रूपया पड़ा विली था आसांब्ली ने बापू खड़कर अठस्या ने बूलया आवू काम पानी अचकरी शके प्रोफेसरों बजुद नहीं कृपलानी जी आणिरी